अक्टूबर माह का पहला सप्ताह कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Amrita Astro में। और इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं अक्टूबर माह के पहले सप्ताह के कुंभ राशि फल के बारे में। 30 सितंबर 2024 से 6 अक्टूबर 2024, यानी कि ये जो सात दिन हैं ये आपके लिए कैसे रहेंगे। इन सात दिनों में ग्रहों का, नक्षत्रों का भी परिवर्तन होने वाला है। और नक्षत्र का बदलना, ग्रहों का बदलना, योग का बनना, ये हर तरह से आपके जीवन में प्रभावशाली होते हैं, प्रभाव को बदलने वाले होते हैं। तो किस तरह से बदलेंगे, क्या नक्षत्र, क्या ग्रहों की स्थिति है, इसके बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए, अगर बात की जाए तो शनि जो है अपनी मूल त्रिकोण राशि में विराजमान है, यानी आपके लगन में विराजमान है कुंभ राशि में। लेकिन तीन अक्टूबर को उनके नक्षत्र का परिवर्तन है शतभिषा नक्षत्र में। इसके साथ ही देवताओं के गुरु बृहस्पति हैं, वो वृषभ राशि में है, लेकिन कन्या राशि में सूर्य, बुध और केतु की युति है, जिससे त्रिग्रह योग तो बन ही रहा है, लेकिन बुधादित्य राजयोग भी बन रहा है। अब ये जो बुधादित्य राजयोग है, ये एक तो लव लाइफ के लिए बहुत अच्छे निर्माण कर रहे हैं, और इस समय अवधि में जो ये राजयोग बना हुआ है, ये व्यापार के मामले में भी बड़े अच्छे बने हुए हैं। और साथ में तुला राशि जो है वो अपनी मूल त्रिकोण राशि में है, यानी अपनी ही राशि में है। शुक्र जो है वो तुला राशि में है, तो वो क्या बना रहे हैं, मालव्य राजयोग बना रहे हैं। अब बुध जो है वो अपनी मूल त्रिकोण राशि में है, तो भद्र राजयोग बना रहे हैं। इस तरह से कई तरह के योग, कई तरह के राजयोगों का निर्माण हुआ है। चंद्रमा की अगर बात की जाए कि चंद्रमा की स्थिति कैसी है, तो चंद्रमा जब शुरुआत होगी सप्ताह की तो सिंह राशि में होंगे, उसके बाद एक तारीख की शाम को ये कन्या राशि में चले जाएंगे और तीन अक्टूबर को ये रात्रि में तुला राशि में चले जाएंगे। उसके बाद 6 अक्टूबर को ये वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे दोपहर में। तो ये चंद्रमा की स्थिति रहेगी, यानी सिंह राशि से वृश्चिक राशि तक। तो उसके हिसाब से भी परिवर्तन होंगे। किस तरह के होंगे चलिए जानते हैं। बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। कुंभ राशि की मैं बात कर रही हूं तो पहले हेल्थ की ही हम बात करेंगे। तो हेल्थ का अपना थोड़ा सा ध्यान रखें, क्योंकि केतु अष्टम में है, अष्टम में केतु हैं और अष्टम में ही सूर्य हैं और अष्टम में ही बुध भी बैठे हुए हैं। तो हेल्थ थोड़ी दिक्कत महसूस हो सकती है और इस तरह की चीजें हो सकती हैं कि हो सकता है काम पर एकाग्रता ना बन पाए शुरू शुरू में, तो थोड़ा बहुत यहाँ आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा। राहु आपके दूसरे घर में उपस्थित हैं, जो कि धन का भाव होता है, तो आर्थिक लिहाज से मैं कहूंगी ये वीक आपके लिए काफी अच्छा है, आ, काफी शुभ साबित होने वाला है। ऐसे में आपके द्वारा किए गए प्रयासों में आप कमी ना आने दें।
आप अपने प्रयासों को पूरी तरीके से करते रहें, जहां आपको धन में वृद्धि के लिए काफी अच्छा समय दिख रहा है और अनुकूल ग्रहों की जो स्थिति है वो आपको बेहतर परिणाम भी दिलाएगी, बेहतर अवसर भी आपको दिलाएगी। और इस वीक में घर सब घर परिवार में आप अपनी समझ से एक बहुत अच्छा सामंजस्य भी स्थापित कर पाएंगे। आपके जो घर के सदस्य हैं उनके बीच में सद्भाव होगा, भाईचारे की भावना होगी, परिवार की स्थिति भी आपकी अच्छी रहेगी, परिवार के सदस्यों के बीच में सही प्रतिष्ठा आपकी रहेगी। आप अपनी रचनात्मक क्षमता को भी बढ़ाना चाहेंगे। काफी अच्छे फल इस वीक में आपको मिलने वाले हैं। अब जहां तक देखिए बात की जाए कि क्या कुछ खास है इस वीक में, तो सबसे खास समय इस वीक में होने वाला है। वो क्या है? जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूं कि 2 अक्टूबर का जो दिन है वो सर्व पितृ अमावस्या का दिन है, जो कि श्राद्ध पक्ष का अंतिम दिन होता है। जो अमावस्या तिथि होती है वो पितरों के लिए ही निर्मित की गई है और ये बहुत ही सिद्ध दिन भी होता है। तंत्र मंत्र की विद्याएं होती हैं, उपाय होते हैं और साथ में ये क्योंकि पितृ अमावस्या यानी कि सर्व पितृ, सभी पितरों का एक साथ तर्पण करने के लिए जिन्होंने अब तक नहीं किया है वो इस दिन कर सकते हैं, तो उनके नाम से दान पुण्य कर सकते हैं, वो बहुत ही अच्छा रहेगा। उसके बाद 3 अक्टूबर से तो नवरात्र शुरू हो रहे हैं, शारदीय नवरात्र की शुरुआत है, माँ दुर्गा के घट स्थापना का दिन है, माँ दुर्गा के दिन शुरू हो जाएंगे, तो बहुत ही अच्छा समय है। अच्छे मांगलिक कार्यक्रम आपके घर में संपन्न होंगे, धार्मिक स्थल की यात्रा के योग भी बन रहे हैं इस वीक में आपके लिए। सप्ताह का जो उत्तरार्ध का समय है वहां उन लोगों के लिए ज्यादा फायदेमंद स्थितियां बनेंगी जो विदेश से जुड़े हुए कार्य कर रहे हैं। विदेश से जुड़ा हुआ कोई भी काम है, विदेश में कारोबार है, करियर बनाने की दिशा है, करियर बनाना चाहते थे, दिक्कतें आ रही थी, वो दिक्कतें दूर हो जाएंगी। और मध्य माह भी आपके लिए, मध्य जो सप्ताह का मध्य भाग जो रहेगा उसमें भी आपके सौभाग्य में वृद्धि होगी, शुभ चिंतक आपका सहयोग करते हुए दिखाई देंगे। जो काम आपको बड़े कठिन लग रहे थे उन कठिन कामों को आप अपनी बुद्धि से, विवेक के साथ बड़ी आसानी से, बड़ी सरलतापूर्वक पूरा कर पाएंगे। आप अपने आर्थिक पक्ष को मजबूत बनाने के लिए भी हर तरह से प्रयास करेंगे, हर दिशा में आप प्रयास करते हुए दिखाई देंगे। और कोई भी अगर दिक्कत आ रही थी कामकाज में, छोटी थी मोटी थी, लेकिन महीने सप्ताह के अंत तक जो समाधान है वो आप अंततः खोज पाएंगे और कामयाबी हासिल कर पाएंगे। स्टूडेंट्स की मैं बात करूंगी तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनका मन भी पढ़ाई में लगेगा, फोकस भी रहेगा और आपका फोकस बनेगा तो आप बड़े ज्यादा एक्टिव भी रहेंगे, मन में बड़े अच्छे भाव होंगे। तो अब उस भाव के जरिए ही आपको क्या करना है, अपनी एकाग्रता को उसी तरह से बनाकर रखना है, पढ़ाई पर ध्यान देना है। वहीं जो महिलाएं हैं उनका मन बड़ा धर्म कर्म में इस समय लगने वाला है। एक तो तिथियां ऐसी आ रही हैं, इसका भी हम कह सकते हैं कि नवरात्र भी आ रहे हैं और कहीं ना कहीं सर्व पितृ अमावस्या का दिन भी है। धर्म कर्म से जुड़े कार्यों में मन भी लगेगा और मन में बड़ी ही एक जो होती है ना शांति, शांति आपके मन में रहने वाली है। नौकरी पेशा जातकों की बात की जाए तो आपके लिए कुछ एक्स्ट्रा इनकम के सोर्सेज भी बनते दिख रहे हैं। रिश्ते नातों की दृष्टि से देखा जाए तो ये भी काफी अच्छा रहने वाला है। माता पिता के साथ बड़ा ही अच्छा सुख सामंजस्य के साथ समय बना रहेगा। प्रेम प्रसन्न है उनमें भी अच्छा रहेगा। एक दूसरे की भावनाओं की कदर करते हुए दिखाई देंगे, एक दूसरे का आदर करेंगे, सम्मान करेंगे, एक दूसरे की बातों को समझेंगे। संतान पक्ष की प्रगति हो सकती है, संतान पक्ष की प्रगति से मन में प्रसन्नता का भाव रहेगा और दाम्पत्य जीवन में भी आपके जीवन साथी के साथ आपका व्यवहार बड़ा स्नेहपूर्ण बना हुआ दिखाई दे रहा है और चीजें जो हैं कहीं ना कहीं अच्छी दिख रही हैं। फैमिली के साथ एक उत्साहवर्धक ये समय रहेगा आपके लिए। आपके स्वजन हो गए, मित्र हो गए, कुटुंब हो गए, उन सभी के साथ अच्छा रहेगा। नए वाहन की खरीदारी का योग भी है कि सप्ताह के अंत में नए वाहन की खरीदारी जो खरीदना चाहते थे उनके लिए अच्छे योग हैं। बीमा, निवेश, शेयर्स, इन सभी में आप काम कर रहे हैं तो काफी व्यस्तता भरा भी समय रहेगा आपके लिए। काफी ज्यादा इस समय बिजी शेड्यूल रहने वाला है और घर, भूमि, वाहन, इन चीजों के जो सुख है उसके मिलने का ज्यादा चांसेस यहाँ बनते दिखाई दे रहे हैं। देखिए जो 30 सितंबर का दिन होगा ना, 30 सितंबर और 1 अक्टूबर के दोपहर तक का समय बहुत अच्छा है आपके लिए। 1 अक्टूबर के दोपहर के बाद और 2 और 3 तारीख को आप जो भी काम करेंगे थोड़ा सावधानी से करेंगे। थोड़ा सावधानी रखनी है हर एक काम को करने में, पैसे के लेन देन करने में भी। और इस सप्ताह में आप गरीब बच्चों को अगर कुछ दान करते हैं तो अच्छा रहेगा। हनुमान जी की पूजा अर्चना करते हैं तो भी अच्छा रहेगा। हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो और भी ज्यादा अच्छा रहेगा। और सबसे जो शुभ दिन है वो शुक्रवार का दिन है, जो कि बहुत जबरदस्त दिन होने वाला है शुक्रवार का। इसके अलावा आ, मैं अगर बात करूं जो शुभ रंग है, शुभ तारीख और शुभ दिन है, तो मैंने बताया शुक्रवार का दिन बहुत ही शुभ है। इसके साथ रविवार, गुरुवार का दिन भी है और लाल रंग और गोल्डन रंग यानी कि रेड कलर और गोल्डन कलर जो है वो आपके लिए बहुत ही शुभ रहेंगे। और 1 तारीख का दिन बहुत अच्छा है, 1 तारीख का दिन अच्छा है और साथ में 3 तारीख का दिन बहुत अच्छा है और 6 तारीख का दिन सबसे ज्यादा अच्छा आपके लिए दिखाई दे रहा है। तो और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।